हलो दोस्तो, प्लसफंड के यूटूब के वीडियो में आपका स्वागत है, दोस्तो मेरा नाम है निकित शाह, दोस्तो आज के इस लेक्चर में हम लोग सीखने वाले कि फेस वोल्टेज या लाइन वोल्टेज दोनों में से कौन सी वोल्टेज में आपका मोटर जाधा वाला है, फेस वोल्टेज में या लाइन वोल्टेज में, बहुत ही डीटेल में हम लोग इस वीडियो के सीखने वाला है, बहुत ही आसानी से मैं आपको सिखा दूगा, तो अगर पसंद आएगा तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए अपने दोस्तों के साथ में, ठीक है तो चले शरुआत करते हैं, सबसे बहुत हमें जानना यह है कि यह जो फेस वोल्टेज जो मैंने बताया है, या जो लाइन वोल्टेज बताया, उसका मतलब क्या है, फेस वोल्टेज और लाइन वोल्टेज का मतलब होता है, स्टार कनेक्शन और डेल्टा कनेक्शन, लेकिन स्टार्ट कनेक्शन और डिल्ट कनेक्शन का फेस वोल्टेज और लाइन वोल्टेज से क्या ले नहीं देना पहले तो हम लोग को समझना पड़ेगा उसके बाद में हम लोग बता सकते है कि भई कौन सा वोल्टेज जो है जाधा करेंट खाने वाला है correct तो उसके समझने के लिए हमें three phase motor को समझना पड़ेगा क्योंकि अगर आपको मालूंग रहेगा कि three phase motor जो रहता है उसके अंदर तीन coils रहती है बरवर है क्योंकि तीन phase अलग अलग जाते हैं उसके तीन पॉइंट है तीनों के यानि की winding के जहां से शिरुवात होती है जिसमें ryb के नाम से पहचानते हैं अगर आपको मालूंग नहीं आरवाइबी क्या है तो उसके लिए अलग से मैं वीडियो ज़रूर बनाऊगा आरवाइबी का मतलब था रैड ब्लू और यलो ये कलर कोड है जो कि three phase power supply को लगाया जाता है ठीक है तो अगर मैं ryb पे यहां पे starting current जो रहता है वहां पे connection करता हो कुछ इस प्रकार से और उस उसके जो अन्त वाला हिस्सा है तीनो phase के जो end वाले हिससे उसका आपस में जोड दिया तीनो को तो इस connection को बोलते है star connection क्या बोलेगे star connection तो star connection हमारे जो three phase motor है उसके उपर जो box लगा हुआ रहता है जहां पे हम लोग u, v, w करके पहचाना जाता है वहां पे अगर आप देख दूसरे को जोड दिया यानि क्या हो गया यह star connection इतना समझ मैं है चले और एक पाट समझते अभी मालो इसी के अंदर जैसे कि आपको यहां पे नजर आ रहा है यह तीनों को मैंने r, y और b का connection दे दिया यानि कि हम लोग ने उसमें power supply दे दिया अगर अभी मैं यहां पे क्या एंडिंग पॉइंट है उसके साथ मैं जोड देता हूँ और blue करा का जो starting है उससे r के ending point को मैं जोड देता हूँ इस तरीके से अगर मैं connection करता हूँ इस connection जो यह जो connection है आपको अगर मैं सरलता से यहां पे समझाने की कोशिश करू यह r से r का जो starting है वहां से y के end को लगाया य के starting से blue को end को लगाया और blue के starting से मैंने रेड को end को लगाया इस तरीके से यहां पर connection किया है इस connection को मैं भूबब गोलते हैं delta connection कैया बगलता है delta connection साज बगही बथ अगर delta connection की बात करें तो motor के जो उपरी भाग है वहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार से दाए आपको star connection ने कहा था यह connection neutral आपस में एक दुसरे को जोड़ दिया था यहाँ पर हम लोग ने आपस में एक दुसरे को नहीं जोड़ा हुआ यहाँ पर कैसा है एक का starting तो दुसरे का ending के साथ में इसको जोड़ा हुआ है फिर दुसरे का starting तीसरे का ending फिर तीसरे का starting पहले का ending इस तरह से आपस में एक दुसरे को जोड़ा हुआ है तो इस connection उख गोलते delta connection समझ भाय इतनी बात तो यहाँ पर अगर मैं आपको वो सरल्दा से और उसको थोड़ा सा elaborate करने की कोशिश करो और सरल्दा से बताने की कोशिश करो तो star connection जो रहता है वो कुछ इस प्रकार से रहता है यहाँ पर तीनों coil उसके तीनों coil का जो phase है वो यहाँ पर supply दे दिया और उसका तीनों coil का जो ending point एक दुसरे के साथ मैं जोड़ दिया इसको हम लोग बोलते है phase voltage क्या बोलेगे क्योंकि हम लोग जो भी checking करेगे तो कहां से check करेगे इधर और इधर रख के check करने वाले यानि कि एक phase जो है पर coil एक ही phase जा रहा है इसके लिए हम लोग हर एक point पे दो phase है हर एक supply पे कितने है दो phase जा रहे हर एक coil पे कितने जा रहे है दो phase जा रहे है इस वज़े से इस connection को हम बोलते है line voltage यहाँ पर जब हम लोग check करेगे तो line to line हमें check करना पड़ता है यहाँ पर तो line और neutral के बीच मे चेक करना पड़ता है यह neutral हो गया ना तीनों एक साथ में mix हो गया तो neutral हो गया इसको बोलते है phase voltage जब भी line to line हम लोग जब भी check करते है तो उसको बोलते है line voltage अभी समझ में आपको line voltage और phase voltage क्या है तो एकदम वापी से एक बर दोहरा था हूँ कि हमारा जो star connection रहता है वो हमारा line या phase voltage रहता है और delta connection रहता है वो हमारा line voltage रहता है जैसे यहाँ पर मैंने आपको बताया जो star connection आपका phase voltage है और delta connection आपका line voltage है यह पूरा terminal box है जो three phase motor के उपर जो terminal box है उसके पर रहता है लेकिन हमारा question तो अभी भी वही है कि इन दोनों में से सबसे ज्यादा current कौन खाने वाला है star connection ज्यादा current ख चालो करते है mobile repairing, electro repairing, electronics, electrical, home appliances, repairing, computer hardware, software काफी सारे courses है यह सब courses करने के लिए google play store पे आपको खाली plus point training नाम का app search करना है यह download करने के बाद install करने के बाद आप open करोगे तो वहाँ पे काफी सारी चीज़े आपको नजर आएगी जिसमें store section पे click करने आपको सभी courses हम लोग जो provide कर आपको नजर आएगे, view all करने पर नजर आएगे, जो course करना उस पे click करने के बाद उसकी सारी detail information fees के related आपको मिल जाएगी, इसके अलावा अगर आप content पे click करेगे तो उसके अंदर हम लोग क्या-क्या चीज़े सिखाते हैं वो भी details आपको यहाँ पर मिल जाएगा, यह app के जरी आप मुझसे directly बातचित भी कर सकते हो, अधिक जानकरी चाहिए, online courses के related, तो यह मेरा whatsapp number है, जिसमें मुझे किवल high का message जा देज़े, तो मैं आपको online courses के related पूरी जानकरी प्रोवाइट करवा दूगा, इसमें से कौन सा current जादा खाने वाला है, चलिए उसको समझने के मैं एक example देता हूँ, यहाँ पर 3 phase motor लिया है, जो की 5 kilowatt की motor मैंने ली हुई है, कितने? 5 kilowatt की, ठीक है 3 phase motor है, अभी माल लो कि star connection जब भी मैं करता हूँ, तो star connection में मैंने क्या बताया है, कि 3 phase जो है, वो एक दुसरे के साथ में जोड जाते है, यानि कि 3 phase का जो ending point है, वो एक star connection, तो माल लो, हर एक phase में कितना volt है जाया? 240 volt, यह 240 volt कैसा है, अगर मैं उसको भी explain करूँ, तो अगर मैं 3 phase की बात करूँ, तो 3 phase में हम लोग बोलते है कि 415 volt जा रहे है, बरवर है, 415 divided by root 3, अगर तुम यह calculation करोगे, तो आपको 240 volt ही मिलेगा, correct? इसी तरह के से power जो है, वो तब क्या आता है? 500 into 1000, इसका मतलब होता है 5000, तो power कितना है? 5000, तो हमें voltage मिल गया है, power मिल गया, अभी हमें क्या ढूणना है? current ढूणना है, current के लिए बहुत ही simple formula, current is equal to power divided by V, यानि कि voltage into root 3 into PF, PF का मतलब होता है power factor, correct? तो इतनी चीज़े हमें लगानी पड़ती है, तो अगर मैं इसका calculation करूँ सरलता से, तो 5000, ये 5000 कहां से है? क्योंकि हमारी जो motor की ताकत है, वही 5000 है, इसका मतलब है 5000, इसका मतलब है 5000, इसका मने 5000 लिया है, 240, क्योंकि per phase हम लोग 240 वोल्ट देने वाल है, into 1.732, 1.732, root 3, अगर मैं इसका calculation करूँ, root 3 का, अगर आप scientific Kelsey है, तो आपको 1.732 मिलेगा, into 0.8, ये power factor है, 0.8, 0.6 से लेकर 0.8 के बीच में power factor रहता है, तो मैंने यहाँ पे 0.8 लिया हुआ है, correct? तो इसके calculation के ही सबसे, I की जो value होगी 5000, divided by 332.54, इसका मतलब है, I की value होगी 15A, तो अगर मतलब मैं phase voltage में, अगर मेरी motor चलाता हूँ, याना की star connection में, अ current लेने वाला है, इसी प्रकार से, अगर मैं delta connection की बात करूँ, याने की line voltage की बात करूँ, तो line voltage में हम लोग ने क्या सिखा था, कि इसका starting, दूसरे का ending, इस तरीके से जोड़ा हुआ है, correct? तो इसको हम लोग क्या बोलते थे, delta connection, इसके अंदर, आपको हर phase, मुलाँ एक phase, द दूढ़ना है, तो current अगर मुझे दूढ़ना है, तो I same formula में लेता हूँ, जैसे हम लोग ने star के लिए रहा थिया, तो वैसे ही 5000 divided by 415 into 1.732 into 0.8, अगर मैं इसका calculation करूँ, तो यहाँ पे मुझे, जो current मिलेगा, वो मिलेगा, current is equal to 8.69 mps, याने कि लगभग 9 mpr के आसपास, तो star में आपको कितना current मिल रहा था, star के अंदर आपको 15 mpr का current लगता था, motor को चलने के लिए, जबकि delta के अंदर, अगर मैं पूरा calculation के साथ में बता हूँ, तो delta के अंदर लगभग 9 mpr का current जा रहा है, तो अभी आपका सवाल का जवाब आपको मिल गया, कि अगर आपका star connection में आपका motor चलते है, याने कि face to face voltage के उपर अगर आपका motor चला रहा है, तो लगभग 15 mpr का current जाएगा, अगर आप delta connection में आपकी motor चला रहा है, तो लगभग आपको 8.6 mps, याने कि लगभग 9 mpr का current आसपास motor खाएगा, तो I think अभी ये पूरा clear हो गया मामला, कि star में च चलाना है चाहिए, हमारा जो star connection है, वही face voltage था, और delta connection था, वही हमारा line voltage था, तो I think ये दोस्तो ये पूरा concept आपको clear हो गया रहेगा कि कौन सा voltage जो है, जादा खाता है, दोस्तो अगर आपको online courses करने है, तो ये मेरा whatsapp नमबर है, इसमें मुझे केवल high का message डा दीज तो मैं पूरी जानकर आपको whatsapp के माधियम से भिजवा दोगा, अगर आप नए है चैनल के उपर तो subscribe का button दबा के bell का icon दबा देजाए, ताकि मेरे जो भी नए वीडियो जाए का उसको notification आपको जल सेजन मिल जाए, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो like और share करना ना भूली अपने दोस्तों के साथ में, चले इस वीडियो में इतना ही, thanks for listening